भाइयों और बहनों, ब्रह्मपुत्र और बराक सहित Assam को अनेक नदियों की जो सौगात मिली है, उसको समृद्ध करने के लिए आज Mahabahu-Brahmaputra programme शुरू किया गया है। ये प्रोग्राम ब्रह्मपुत्र के जल से इस पूरे क्षेत्र में वाटर connectivity को, पोर्ट लेड डेवलपमेंट को सशक्त करेगा। इस अभियान की शुरुआत में आज Neamati मजूली नॉर्थ और साउथ Guwahati Dhubri तिसिंगमारी के बीच तीन Ro-Pax सेवाओं का उद्घाटन किया गया है। इसी के साथ Assam इतने बड़े स्तर पर Ro-Pax सर्विस से जुड़ने वाला देश का अग्रणी राज्य बन गया है। इसके अलावा Jogighopa में InlandWaterTransport टर्मिनल सहित ब्रह्मपुत्र पर चार जगह टूरिस्ट जेटी बनाने का काम भी शुरू किया गया है। मजूली सहित Assam को, नॉर्थ ईस्ट को बेहतर connectivity देने वाले ये प्रोजेक्ट इस क्षेत्र में विकास की गति को और तेज करेंगे। 2016 में आपके दिए एक वोट ने कितना कुछ करके दिखाया है। आपके वोट की ये ताकत अभी Assam को और ऊंचाई पर लेकर जाने वाली है। भाइयों और बहनों, गुलामी के कालखंड में भी Assam देश के संपन्न और अधिक रेवेन्यू देने वाले राज्यों में से एक था। यहां तक कि चिटगांव और कोलकाता पोर्ट तक चाय और पेट्रोलियम पदार्थ ब्रह्मपुत्र, पद्मा, मेघना नदियां और रेल लाइनों से होकर ही पहुंचते थे। connectivity का यही नेटवर्क Assam की समृद्धि का बड़ा कारण था। लेकिन आजादी के बाद जहां इस infrastructure को आधुनिक बनाना जरूरी था, इन्हें अपने हाल पर छोड़ दिया गया। जलमार्ग पर फोकस नहीं किया गया तो लगभग खत्म ही हो गए। इसी क्षेत्र में अव्यवस्था और अशांति के पीछे विकास को लेकर ये लापरवाही भी एक वजह तो थी ही थी।
इतिहास में की गई इन गलतियों को सुधारने की शुरुआत अटल बिहारी वाजपेयी जी ने की थी। अब उनका और विस्तार किया जा रहा है, उन्हें और गति दी जा रही है। अब Assam का विकास प्राथमिकता में भी है और इसके लिए दिन रात प्रयास भी हो रहा है।